Welcome to our YouTube channel physical education with Nikhil. आज की इस वीडियो में हम Tadasana, Ardha Chakrasana और Shavasana के procedure, benefits और contraindications के बारे में पढ़ेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले यही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो चलिए बिना समय गवाए बढ़ते हैं आज की वीडियो की ओर। तो शुरुआत करते हैं Tadasana से। Tadasana कुछ इस तरह से किया जाता है, आप तस्वीर में देख सकते हैं। तो इसको करने का procedure कुछ इस तरह से है। फ्लोर या फिर yoga मैट पर खड़े हो जाएं, पैरों के बीच थोड़ा डिस्टेंस रखें, हैंड्स बॉडी के पास रखें, गहरी सांस लेते हुए अपनी आर्म्स को अपवर्ड रेस करें और फिंगर्स को इंटरलॉक कर लें। अपनी हील्स को ऊपर उठाएं और टोस पर खड़े हो जाएं। सारा भार अपने टोस पर डाल दें और अपने शोल्डर, आर्म्स और चेस्ट को ऊपर की ओर स्ट्रेच करें। कुछ समय के लिए अपनी पोजीशन को होल्ड करें। आगे हम Tadasana के benefits देख लेते हैं। इससे बॉडी पोस्चर इम्प्रूव होता है और फ्लैट फुट की समस्या भी कम होती है। नीज, थाइज और एंकल स्ट्रॉन्ग होते हैं। साइटिका पेन भी कम होती है। इस आसन से स्पाइन भी एक्टिव रहती है। इससे हाइट भी बढ़ती है और बॉडी बैलेंस भी इम्प्रूव होता है। इस आसन के द्वारा डाइजेस्टिव, नर्व और रेस्पिरेटरी सिस्टम अच्छे से काम करते हैं। आगे हम Tadasana के contraindications भी पढ़ लेते हैं। तो जिन लोगों को हेडेक, इंसोमनिया और लो ब्लड प्रेशर की समस्या है वे इस आसन को अवॉइड करें। अब हम बढ़ते हैं अपने अगले आसन Ardha Chakrasana की ओर। तो ये आसन खड़े होकर किए जाने वाला आसन है। सीधा खड़े हो जाएं और अपनी आर्म्स को बॉडी के पास रखें। दोनों पैरों पर अपना वेट इक्वली बैलेंस कर लें। सांस लेते हुए अपनी आर्म्स को सर के ऊपर लेकर जाएं और आपके पाम्स एक दूसरे को फेस करें। पीछे की ओर झुकें और अपने पेल्विस एरिया को फॉरवर्ड करें। अपनी आर्म्स को ईयर्स के सामने रखें, एल्बोस और नीज को स्ट्रेट रखें, सर को ऊपर उठाएं और चेस्ट को स्काई की तरफ करें। अब इसके बाद नॉर्मल पोजीशन में आने के लिए सांस छोड़ते हुए अपनी बॉडी को स्ट्रेट कर लें। आगे Ardha Chakrasana के benefits भी पढ़ेंगे। तो ये आसन अपर टोर्सो यानी ऊपरी धड़ को स्ट्रेच करने में काफ़ी मददगार है। इसके अलावा इसे करने से आर्म्स और शोल्डर के मसल भी मजबूत होते हैं। इसकी contraindications भी देख लेते हैं। तो हेडेक के समय इसे परफॉर्म ना करें। अगर आपको सीरियस बैक इंजरी है तो भी इसको अवॉइड करें।
अब हम तीसरे आसन Shavasana के बारे में पढ़ेंगे। तो Shavasana को करने के लिए धरती पर पीठ के बल लेट जाएं, लंबी और धीमी सांसें लें, पैरों के बीच कम से कम एक फुट का डिस्टेंस रखें, हथेलियां शरीर से थोड़ी दूर और आसमान की तरफ होनी चाहिए। अपनी आंखें बंद करके बॉडी के रिलैक्स होने के बारे में सोचें। Shavasana के भी कई सारे benefits हैं, जैसे कि इससे बॉडी रिलैक्स होती है, इससे स्ट्रेस, टेंशन आदि दूर होता है, कंसंट्रेशन पावर इम्प्रूव होती है, इंसोम्निया की बीमारी भी ठीक होती है, मसल रिलैक्स होते हैं, इससे ब्लड सर्कुलेशन भी स्टिमुलेट होता है। ये आसन कई तरह की न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम्स को ठीक करने के लिए भी अच्छा है, जैसे अस्थमा, डायबिटीज़ और कॉन्स्टिपेशन की समस्या। Shavasana को करने के contraindications हैं कि इसको ऐसी जगह पर ना करें जहां पर नॉइस हो या फिर किसी भी तरह की एक्सटर्नल डिस्टर्बेंस हो, क्योंकि ऐसा होने से आप अच्छी तरह से रिलैक्स नहीं कर पाएंगे। Shavasana करते समय इस बात का भी ध्यान रखें कि आप कहीं नींद में ना चले जाएं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है कि आपको इन तीनों asanas के बारे में पता चल गया होगा। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो ऐसी और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching and take care.